लोग ज़्यादातर पूछते हैं कि इस बटन का फ़ायदा क्या है, इसका काम क्या है SuzukieVery में। Fuelaverage का मैं बताता चलूँ कि इसकी Fuelaverage कैसी है और और फैमिली के लिए अच्छी है ये गाड़ी कि नहीं। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Mitsubishi minicab और इसमें top of the line variant है ये गाड़ी। और ये गाड़ी मैंने तकरीबन आठ नौ महीने पहले जापान में बिड की थी, फिर उसके बाद बैन लग गया था और गाड़ी तकरीबन काफ़ी अर्सा वहाँ पे खड़ी रही। बैन हट तो गया था लेकिन ड्यूटीज़ के आलमोस्ट डबल कर दी गई है और आरडी भी लगा दी गई है साथ में। तो इसके बारे में कंप्लीट बात करते हैं। सबसे पहले इसकी शेप के बारे में आप लोगों के साथ में डिस्कस करता हूँ। अगर इसकी फ्रंट को देखा जाए, साइड्स को देखा जाए तो काफ़ी नीट और प्यारी गाड़ी जो है इसको बनाया गया है इस बार। सबसे अहम चीज़ जो इस गाड़ी में लोग समझते हैं कि ये गाड़ी अलग से मतलब mitsubishi बनाती है निसान में clipper के नाम से, और ये अपनी अपनी गाड़ी बनाते हैं, तो ये बात बिल्कुल गलत है। आ, मैं आप लोगों को ये अभी अंदर जाके दिखाता भी हूँ कि ये कंप्लीट गाड़ी ए टू जेड जो है इसके पार्ट्स, इंटीरियर, एक्सटीरियर सब कुछ इसका सुजुकी का ही मेड है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इस पर मोनोग्राम जो है ये अपनी कंपनी के लगा लेते हैं। तो इस बात से बिल्कुल आप मत डरें कि ये आ, मतलब अगर आप गाड़ी ले रहे हो तो इसके पार्ट्स में आपको कोई इशू होगा, तो ये बिल्कुल गलत बात है। इससे पहले मैं गाड़ी इंपोर्ट कर चुका हूँ अपनी यूज़ के लिए, तकरीबन दो साल में चला चुका हूँ उसको। Nissan clipper G X G X और ये mitsubishi में लोडेड वर्जन जिस तरह SuzukieVery में Join, मतलब आप लोग इस पर समझते होंगे SuzukieVery में Join जो आता है आ, वो सबसे लोडेड Variant होता है, और इस तरह ये भी लोडेड Variant है इसमें। और AGS है, आ, क्योंकि अभी जो न्यू गाड़ियाँ आ रही हैं इसमें न्यू मॉडल्स, आ, उसमें जो है AGS को तकरीबन ख़त्म कर रहे हैं, सिंपल जो है ऑटोमेटिक गियर कर रहे हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें आपको बोनट में जो है mitsubishi का मोनोग्राम मिल जाता है। और इस गाड़ी में थोड़ा सा कुछ डिफरेंस आपको नज़र आ रहा होगा। इसकी Fog लाइट की मैं बात कर रहा हूँ, बहुत ही एक आध गाड़ी में जो है Fog लाइट आ जाते हैं और जो कि इसकी लुक को और भी अच्छा बनाती है। हेडलाइट्स को अगर आप देखें तो काफ़ी अच्छी है और नीट जो है हेडलाइट्स बनाई गई हैं। और सबसे प्लस पॉइंट जो इस गाड़ी में, अगर आप इसकी हेडलाइट्स को 1500 सीसी बड़ी गाड़ियों, 1000 सीसी गाड़ियों के साथ कंपेयर करें तो उसकी हेडलाइट की जो मतलब जो रोशनी होती है इतनी ज़्यादा नहीं होती। इस गाड़ी में सबसे बेस्ट बात यह है कि इसकी आपको एक अच्छी लाइट मिल जाती है। Fog लाइट्स के साथ इसकी जो लाइट है उसमें और भी जो है इजाफ़ा हो जाता है। और इसके साइड में अगर आप देखें तो बॉडी मैचिंग कलर में आपको मिलते हैं, जो कि सिर्फ और सिर्फ लोडेड Variant में आता है। और मैचिंग कलर के साथ के अलावा आपको ये जो है रिट्रैक्टेबल मिल, मिलते हैं, मतलब अंदर से आप इसको कंट्रोल कर सकते हो, इसकी एडजस्टमेंट कर सकते हो, मतलब इसको खोल सकते हो, बंद कर सकते हो अलग से, लेकिन यहाँ पे इसकी जो एडजस्टमेंट होती है ऊपर नीचे देखने के लिए वो भी आप अंदर से जो है इसको कंट्रोल कर सकते हो।
इसके एक्सटीरियर की अगर बात की जाए तो 2014 में जो है 2014 तक जो इसके मॉडल्स थे उसमें जो है वही पुरानी शेप आ रही थी। 2015 में इस गाड़ी की शेप को चेंज किया गया है काफ़ी अरसे बाद, लेकिन शेप को काफ़ी अच्छा बनाया गया है इस बार। मुख्तलिफ कर्व्स दिए गए हैं और फ्रंट, जिस तरह फ्रंट को चेंज किया गया है, हेडलाइट्स को, बॉनेट को, इस तरह इसके साइड्स को भी चेंज किया गया है। अगर यहाँ पे इस लाइनिंग को अगर आप देखें तो ये लाइन बिल्कुल जो है नहीं थी जो पुराने शेप में। यहाँ पे अगर आप इस थोड़े से कर्व को देखें तो ये चीज़ बिल्कुल नहीं थी पुराने शेप में। और सबसे दूसरी अहम चीज़ जो इसमें है, वो पुरानी जो शेप हुआ करती थी वो तीन गियर्स में आती थी और ये गाड़ी पांच गियर्स में है। और AGS का जो नया आ, मतलब सिस्टम है इसमें दिया गया है, जिस तरह आजकल के pakistani कल्टस में और अल्टो में भी सिस्टम आ रहा है, तो वही AGS इसमें है। इंटीरियर में अगर आप, मैं जब जाऊंगा तो आप लोगों के साथ वो भी शेयर करूँगा। एक्सटीरियर की अगर बात करूँ और रेयर की, तो रेयर में अगर आप यहाँ पे सबसे पहली चीज़ नज़र जो पड़ती है तो इसके जो डोर जो हैंडल है, जो ट्रंक खोलने का जो हैंडल है, वो बॉडी मैचिंग कलर के साथ है, जो कि बहुत ही रेयर गाड़ियों में आता है। और जब आपको ये चीज़ नज़र आ जाए तो यहाँ पे अमूमन इसके लिए जो है कैमरा भी आपको साथ में मिल जाता है। लोग ज़्यादातर यहाँ पे जो नंबर प्लेट की जगह है यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं, लेकिन ये बिल्टन जो है कंपनी की जानिब से यहीं पे आ जाता है, क्योंकि ये लोडेड Variant है तो इस वजह से इसमें इसमें भी आया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं mitsubishi का मतलब मोनोग्राम है और साथ में minicab लिखा हुआ आपको मिलता है। तो ये Mitsubishi minicab में भी आती है ये गाड़ी, मज़दा में स्क्रम के नाम से और निसान में clipper के नाम से और सुजुकी में तो आपको पता है कि Every के नाम से आता है। तो बहुत ही मतलब अच्छी चीज़ बनाई गई है। 660cc गाड़ी होती है, लेकिन आ, मतलब बड़े से बड़ा काम आप इससे ले सकते हैं। लॉन्ग ड्राइव के लिए भी कंफर्टेबल है, लोग भी आप ज़्यादा बिठा सकते हो। मैं पीछे आपको ट्रंक स्पेस दिखाता हूँ। ट्रंक स्पेस की अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं कि अच्छी खासी जगह आपको मिल जाती है। अच्छा, इससे पहले जो दूसरी गाड़ी थी मेरे पास, अभी भी है मेरे पास, Nissan clipper Gx, तो उसमें मैंने सिस्टम ये किया हुआ था कि एक दो जो मजलिस का जो कचरा फॉर्म होता है, जो जिससे ज़्यादातर लोग यहाँ पे pakistan में अपने जो गेस्ट रूम है वहाँ पे मजलिस सा बना लेते हैं, तो वही मजलिस वाला फॉर्म जो है आप उसे उसको कुशन चढ़ा के पंद्रह बाई बारह इंच का जो है नॉर्मली आप बना लो। यहाँ पे ये जगह मैयर करके कि यहाँ पे ये डिग्गी जो है इसके साथ लगे ना, तो इस एरिया तक जो है आप वो कचरा फोम डाल के दो साइड्स पे सीट्स बना सकते हो। तो दो बंदे ईजिली एडल्ट्स आप यहाँ पे इस साइड पे और इस साइड पे चार बंदे पीछे बिठा सकते हैं। और नॉर्मली ये जो पीछे की सीट है ये तो बनी तो दो बंदों के लिए है, क्योंकि दो हेड रेस्ट हैं तो दो बंदे आप बिठा सकते हैं, लेकिन pakistan में तीन बंदे भी आप बिठा सकते हैं। दो आगे हो गए तो दो आगे, तीन पीछे, पाँच हो गए, चार चार यहाँ पे, तो तकरीबन नौ बंदे आप ईजिली इसमें बिठा सकते हो। बीच में सामान भी आप रख सकते हो। और इसके अलावा दूसरी अहम चीज़ कि आप इसमें वॉशिंग मशीन ख़राब हो गया, जनरेटर ख़राब हो गया, इसके अलावा कोई भी बड़ी साइज़ की चीज़ जो आपकी अल्टो टाइप गाड़ी एक्वा विट्ज़ में आप नहीं डाल सकते, तो इसमें कंफर्टेबली आप डाल सकते हो। Suzukievery Van में या mitsubishi की मैं बात करूं तो इसमें लोडेड Variant में सबसे बेस्ट चीज़ जो ये है आपको मिलती है कि आप अगर इसकी रियर सीट देखें तो इसमें आपको हेडरेस्ट भी मिलते हैं और फुल सीट आपको मिलती है, क्योंकि बाकी जो Pa Pc जो इसमें लोडेड और मिड Variant है उसमें आपको कट सीट मिलती है जो कि कंफर्टेबल इतनी नहीं है लॉन्ग ड्राइव के लिए। अगर आप पीछे बंदे बिठाते हो तो इसमें थोड़ा सा इशू होता है। अच्छा, अगर आप तीन बंदे यहाँ पे बिठाते हो तो यहाँ पे ये जगह थोड़ी सी आपको डिस्टर्ब करेगी। यहाँ पे आप नॉर्मली थोड़ा सा छोटा सा फोम है या कपड़ा वगैरह रख देते हैं, अगर बंदे ज़्यादा हों पीछे बिठाने हों सीट में तो यहाँ पे आप बिठा सकते हैं तीन बंदे भी, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ आपको थोड़ा सा डिस्टर्ब करेगी। यहाँ पे ये जगह सिर्फ और सिर्फ ये आर्म रेस्ट आपको मिलता है, क्योंकि यहाँ पे जैपनीज़, जैपनीज़ कंपनी के हिसाब से दो बंदे आपने बिठाने होंगे। यहाँ पे अगर आप देखें तो पावर विंडो के लिए बटन आपको मिल जाता है जो कि अनलोडेड Variant में और मिड Pc और Pa दोनों में आप, आपको नहीं मिलता। और एक चीज़ यहाँ पे मैं दूसरा आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं चिल्ड्रन लॉक के लिए, चिल्ड्रन सेफ्टी के लिए लॉक मिल जाता है। अगर आप इस चीज़ को नीचे करेंगे दरवाज़ा बंद होगा तो बच्चे अंदर से भी नहीं खोल पाएंगे। अगर आपकी गाड़ी जो है सेंट्रल लॉक ना लगा हो तो भी जो है वो बच्चे अंदर से नहीं खोल सकते, बाहर से खोलना पड़ेगा आप लोगों को। तो ये एक सेफ्टी फीचर है जो कि अच्छी चीज़ है बच्चों के लिए। स्टार्ट में जो मैंने बताया कि तमाम जो गाड़ियाँ Mazda Scrum, Nissan Clipper, Mitsubishi Minicab, Suzuki Every, तमाम गाड़ियाँ सेम है, सेम ही कंपनी की बनी हुई है। पार्ट्स जो है Suzukievery के आप इसमें लगा सकते हो। यहाँ पे अगर आप देखें बाहर से गाड़ी Mitsubishi minicab ही है, मोनोग्राम mitsubishi का लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पे प्लेट आप अगर आप देखें तो सुजुकी मोटर्स कॉरपोरेशन लिखा हुआ है, ये सर सब कुछ मेंशन है और मतलब कोई चीज़ डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे अगर आप ड्राइवर कंट्रोल्स की मैं बात करूँ तो चारों विंडोज़ आपको पावर मिलती हैं, एक ऑटोमेटिक है, मतलब एक ही मतलब प्रेस करने से ये खुद ब खुद ही ऊपर जाती है और नीचे भी आती है। और बाकी जो तीन विंडोज़ है उसको अगर आप ऊपर नीचे करेंगे तो इसको होल्ड रखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे पावर विंडोज़ के लॉक अनलॉक के लिए, क्योंकि बच्चे अक्सर खेलते हैं और बार बार इसको शीशों को ऊपर नीचे करते हैं तो उसको उसको लॉक करने के लिए भी बटन भी आपको मिल जाता है। रिट्रैक्टेबल मिलने के लिए बटन मिल जाता है, अगर आप इसको प्रेस करते हैं तो ये शीशे बंद हो जाते हैं। इसके एडजस्टमेंट के लिए शीशा जो है थोड़ा सा अप एंड डाउन मतलब साइड वगैरह चेंज करने के लिए अपनी एडजस्टमेंट के हिसाब से लोग करते हैं तो ये बटन आपको मिल जाता है। लेफ्ट राइट चूज़ करने के लिए बटन आपको मिल जाता है। सेंट्रल लॉक आप इधर से ही लगाएंगे, मतलब अगर आप इसको मूव करोगे तो ये टोटल पांचों डोर्स मतलब इंक्लूडिंग ट्रंक आपका जो है मुकम्मल गाड़ी लॉक हो जाएगी। फ्रंट सीट्स की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं कुशन जो मेन मेन चीज़ है इसमें Pc Pa जो इसमें अनलोडेड Variant है उसमें आपको दूसरे किस्म का जो है कुशन मिलेगा। इसमें आपको फैब्रिक मिलता है, उसमें दूसरे किस्म का कपड़ा में वो जो है प्रॉपर नाम उसका पता नहीं है कि कौन सा जो है कुशन होता है, लेकिन इस वाले में आपको डिज़ाइन भी अच्छा मिलता है और आपको फैब्रिक मिलता है, एड्रेस आपको मिल जाती हैं जो कि आपको Pa Pc में नहीं मिलता। और आप सीट देख, सीट्स देख सकते हैं बिल्कुल कंफर्टेबल है, बहुत ही नरम और मतलब कंफर्टेबल है। अगर आप लॉन्ग ड्राइव के लिए भी इस पर बैठेंगे तो आप डिस्टर्ब फील नहीं करोगे।
अच्छा, इस गाड़ी में जो एक अच्छी चीज़ मैंने नोट की, आ, क्योंकि मैंने जब इंपोर्ट कर रहा था तो सारी चीज़ें मैंने नोट की हुई थी कि ये चीज़ें इसमें मौजूद मौजूद हैं कि नहीं। इसमें एक तो फोर व्हील ड्राइव बटन है, अगर आप इसको प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको मीटर पे फोर व्हील ड्राइव जो है ग्रीन कलर में आ, लिखा हुआ नज़र आएगा। तब उसके बाद जो है गाड़ी फोर व्हील ड्राइव पे जाएगी, मतलब चारों पहिए जो है इसके पावर में आ जाएंगे। लेकिन उस सूरत में आपकी गाड़ी का जो Fuelaverage है वो थोड़ा सा गिर जाएगा, Fuelaverage इसकी कम होगी, पेट्रोल ज़्यादा चलेगा। तो ये उस सूरत में जब गाड़ी बहुत लोडेड हो या अगर आप बहुत ही स्लोप वाली जगह पे पहाड़ियों में जाए तो वहाँ पे अगर आप यूज़ करेंगे तो इस पर फोर व्हील ड्राइव, उसमें भी नॉर्मली ये डी में चल जाएगा टू व्हील ड्राइव में, लेकिन अगर बहुत ही ज़्यादा लोड हो गाड़ी तब उसके बाद अगर आप फोर व्हील ड्राइव करेंगे तो ये आपको जो है फ़ायदा देगी। ये बटन जो है Fog lights के लिए, ऑन ऑफ करने के लिए, ये जो है हेडलाइट्स की एडजस्टमेंट के लिए। तो इस बटन का फ़ायदा ये है, जब ये आप प्रेस करते हो तो यहाँ पे आपको जो है सेकंड ग्रीन कलर में लिखा हुआ नज़र आएगा। और उसके ऑन करने से फ़ायदा ये होता है क्योंकि ये गाड़ी पाँच गियर गाड़ी है और पाँच गियर का मसला ये है कि ये फर्स्ट गियर सेकंड में जाती है तो बहुत ही स्लो रिदम में जाती है और लोग कहते हैं कि गाड़ी जल्द जल्दी जो है पिक ले और दौड़ना शुरू करे। तो फर्स्ट से सेकंड गियर में, सेकंड से फिर थर्ड में, तब उसके बाद जो है गाड़ी सही रिदम में आती है और फिर स्पीड लेती है। तो ये जब आप प्रेस करते हो तो ये गाड़ी इसका जो सेकंड गियर है वो आपका फर्स्ट जो है असाइन हो जाता है, मतलब ये फर्स्ट गियर में नहीं जाती। अगर आप रुक भी जाओ, मुकम्मल स्टॉप भी हो जाओ, तब उसके बाद भी ये गाड़ी सेकंड गियर में होती है और सेकंड गियर से ही डायरेक्ट जो है थर्ड गियर से थर्ड गियर में जो है शिफ्ट होती है। तो उसके मतलब उससे फ़ायदा ये होता है कि आपकी गाड़ी मतलब एक्स्ट्रा ओवर रेस करनी नहीं पड़ती, मतलब ईजिली जो है रिदम पकड़ लेती है और स्पीड से जाती है। ये ज़्यादातर गाड़ियों में नहीं आता, बाज़ एक में आती है, मतलब लोडेड अनलोडेड में भी ये मतलब मेरे ख्याल से या कंपनी से होता है या वहाँ पे बाद में ये करते हैं, लेकिन बहुत ही बेस्ट चीज़ है ये गाड़ी में। तकरीबन हफ्ता चला चुका हूँ इस गाड़ी को, तो ये चीज़ मैं इसमें नोट की। Nissan clipper जो इससे पहले गाड़ी थी मेरी, उसमें ये चीज़ नहीं आई हुई थी, लेकिन इसमें है और फ़ायदा इसका बहुत ज़्यादा है। अच्छा, मीटर की अगर बात करें तो मीटर 140 स्पीड से आप इस गाड़ी में जा सकते हो और बिल्कुल कंफर्टेबल है ड्राइव में, कोई इशू नहीं है। स्पीड भी आप लगा सकते हो, स्पीड के दौरान जो है कोई वार्बलिंग या कोई नॉइज़ वगैरह कुछ नहीं होता। जितना मतलब इसमें अगर आप स्पीड से जाओगे तो कोई इशू आपको मोटरवे पे भी नहीं फील होगा। अच्छा, इसमें जो टर्बो गाड़ी आती है तो टर्बो में इसका जो ये क्या कहते हैं मीटर, तो ये स्पीडोमीटर जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है, उसमें कुछ ग्लोवी से मतलब डिज़ाइन है, तो उसे भी आप इसको पहचान सकते हो कि ये मुख्तलिफ है। और उसका ख़र्चा फिर ज़्यादा होता है टर्बो का, और उसकी मेंटेनेंस चार्जेस भी ज़्यादा हैं। जैसा कि मैंने बताया कि गाड़ी AGS है, तो अभी नई जो मॉडल्स आ रही हैं उसमें AGS का सिस्टम ख़त्म कर रहे हैं। तो AGS का फ़ायदा ये है कि मैनुअल में भी आप इसको चला सकते हो, लेकिन मैनुअल इस तरह नहीं है जैसा pakistani मैनुअल अगर आप जिस तरह ऊपर चढ़ाते हो फर्स्ट से second gear, fourth gear, fifth gear में आप अगर आप जाते हो तो नीचे भी आप मैनुअली लेके आते हो, नहीं, उस तरह नहीं होता। इसमें सिर्फ और सिर्फ आप नीचे की जानिब प्रेस करोगे, आप गियर ऊपर चढ़ा सकते हो, बाकी गियर नीचे लेके जाना जो है गाड़ी का अपना काम है। मतलब अगर आप इसमें यहाँ पे गियर शिफ्ट करते हो, एक मरतबा प्रेस करते हो सेकंड में चला जाए, दूसरे पे प्रेस करो तो थर्ड में चला जाता है। तो वो भी अपने हिसाब से होता है। ऐसा ऐसा नहीं होता कि गाड़ी बिल्कुल स्लो होती है, बीस स्पीड में जा रही हो तो आप इसको थर्ड पे चला चढ़ाना चाह रहे हो तो ये आपको बीप से बीप सा जो है आवाज़ देती है कि आप नहीं चढ़ा सकते। और जब चढ़ जाती है तो जब आप ब्रेक अप्लाई करते हो तो आपको इस गियर को ऊपर करने की ज़रूरत नहीं होती, ये खुद ब खुद जो है फर्स्ट गियर में चली जाती है। तो ये चीज़ आप इसमें नोट करें, फ़ायदा इसका है, नुकसान नहीं है। अच्छा, इसके अलावा कोई क्लाइमेट कंट्रोल इस गाड़ी में नहीं आता। आप देख सकते हैं सिंपल एसी है, लेकिन एसी इसका बहुत ही बेस्ट है। ऐसा नहीं है pakistani गाड़ियों की तरह अल्टो या कल्टस की तरह की गर्म गाड़ी गर्म हो जाए उसके बाद जो है इसका एसी काम नहीं करता, तो ये चीज़ बिल्कुल गलत है। यहाँ पे एक बटन होता है रियर का, ये पीछे की जानिब जो है हीट का काम करती है, पीछे की सीट्स के लिए गर्म सी हवा आती है। तो जिस बंदू मतलब सर्दियों में अगर आप इसको यूज़ करो तो बेस्ट चीज़ है, मुफ्त में हीटर आपको मिल जाता है। मतलब फ्रंट से अगर आपको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है तो पीछे से भी आप गाड़ी गर्म कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पे ये एक कैमकॉर्डर लगा हुआ है, ये सिस्टम है इसका। और यहाँ पे कैमरा किधर है जी, यहाँ पे ये जो कैमरा लगा हुआ है इस गाड़ी में, बहुत ही परफेक्ट बनाया गया है इस गाड़ी को। और सिर्फ इसकी सफाई की ज़रूरत है थोड़ी सी, आ, क्योंकि बहुत ही आ, गंदी हालत में थी, एक साल तकरीबन खड़ी रही जापान में और यहाँ पे कराची में, तो इसमें टाइम लगा। इसके अलावा यहाँ पे कंपार्टमेंट्स हैं, ये तो नॉर्मल चीज़ है, सामान वगैरह रख सकते हैं। और दो एयर बैग्स हैं, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे पैसेंजर के लिए। बाकी इसके अलावा यहाँ पे एक ट्रे सी दी गई है, यहाँ पे भी आप सामान वगैरह रख सकते हो। और ये तो नॉर्मल चीज़ें हैं। अच्छा, इसके अलावा Fuelaverage की अगर मैं बात करूँ तो Fuelaverage इसकी बहुत ही बेहतरीन, जैसे सुजुकी अल्टो आपको बेहतरीन Fuelaverage दे रही है आजकल की इको गाड़ियाँ, इस तरह ये गाड़ी भी इको है। और जो पुरानी शेप और इस गाड़ी में जो मेन डिफरेंस और बेहतरीन चीज़ मैं समझता हूँ, इस गाड़ी को इको बनाया गया है और इसकी उसकी Fuelaverage तकरीबन नौ दस ग्यारह किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से आपको दे दी थी। तीन गियर होते थे उस गाड़ी में। और ये गाड़ी आपको तकरीबन सर्दी गर्मी में यही सत्रह साढ़े सत्रह बस सत्रह के रेंज तक आपको इसमें दे सकती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सात किलोमीटर आपको ये एक्स्ट्रा देती है, छः किलोमीटर। अगर आप इसको तकरीबन पैंतीस लीटर इसमें फ्यूल आता है और पैंतीस लीटर के हिसाब से अगर आप देखें तो पैंतीस आप छः से मल्टीप्लाई करें तो आपको सौ डेढ़ सौ का भी अगर डिफरेंस मिलता है एक फुल टैंकी में, तो ये मोर देन इनफ है। और दूसरा ये कि पैंतीस लीटर में आपको ये छः सौ किलोमीटर विंटर सीज़न में दे सकती है और गर्मी के सीज़न में थोड़ा सा कम कर देती है, साढ़े पाँच सौ के लगभग आपको ये Fuelaverage दे सकती है, जो कि बहुत ही अच्छा है मेरे हिसाब से। स्क्रीन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सीडी वगैरह भी आ जाता है और स्क्रीन भी जो है यहाँ पे जापान से ही आया हुआ है, इसमें मैंने कोई इस एक्स्ट्रा लेस में नहीं लगाया हुआ है। कप होल्डर आप देख सकते हैं, एक कंप्लीट गाड़ी बनाई गई है। और अच्छा, इसके Price के हवाले से मैं बात करूं तो ये जापान में मैंने ख़रीदी थी तकरीबन तीन लाख पचासी हज़ार येन में। फिर फ्रेट भी बढ़ गया था और गाड़ी वहाँ पे काफ़ी अर्सा खड़ी रही, डैमेज भी यहाँ वहाँ पे आया हुआ था, लेकिन वो मैंने एडजस्ट कर लिया था जैपनीज़ कंपनी के साथ। और गाड़ी जब आई येन भी बढ़ा हुआ था, मतलब रेट काफ़ी ऊपर चला गया था, क्योंकि डॉलर तो यहाँ पे दस बीस रुपये डेली बढ़ ही रहा है। अल्लाह रहम करे इस मुल्क पे। और जब आई तो पहले ड्यूटी तकरीबन पाँच पाँच लाख के लगभग थी किसकी ड्यूटी। अभी जो मैंने जनवरी में जनवरी में गाड़ी क्लियर की तो बारह लाख सत्रह हज़ार रुपये इसकी ड्यूटी खाली मैंने भरी। उसके, इसकी वजह से पीआरसी जो पासपोर्ट लेना होता है तो उसकी भी कीमत जो है ड्यूटी बढ़ने से उसका भी जो है रेट ऊपर चला जाता है। तो दो लाख के बजाय तकरीबन साढ़े तीन लाख में इसका पासपोर्ट हो गया। इस तरह अदर एक्सपेंस भी कराची के बढ़ गए क्योंकि डॉलर का रेट ऊपर गया हुआ है। तो गाड़ी तकरीबन ये मुझे उनतीस प्लस ही पड़ी हुई है। तो इस अगर कोई लेना चाहता है तो बिल्कुल मुझसे राब्ता कर सकता है। इकतीस लाख रुपए मैं इस गाड़ी की डिमांड कर रहा हूँ। इसके अलावा Nissan clipper जो काफ़ी वीडियोज़ मैंने अपलोड की हुई है तो वो भी फॉर सेल है, बिल्कुल जेन्युइन कंडीशन में है। अच्छा इसकी ग्रेड और उसका माइलेज का मैं बताऊँ, एक लाख नब्बे हज़ार ये गाड़ी चली हुई है थ्री पॉइंट फाइव ग्रेड है, जो कि आपको बाकी मार्केट में गाड़ियाँ मिलती हैं कि बीस हज़ार चली हुई है, दस हज़ार चली हुई है। तो भाई मेरे उसकी कंडीशन और इस गाड़ी की कंडीशन देखें, बाहर की चमक को देखें तो आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि सारी गाड़ियाँ दो लाख, डेढ़ लाख ये सारी चली हुई होती हैं, या हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये दे के मीटर पीछे कर लेते हैं। तो जेन्युइन कंडीशन में है, झूठ बोलने की ज़रूरत है नहीं। ये कंडीशन है। वो दूसरी भी तकरीबन एक लाख चालीस चली हुई थी, चार ग्रेड की थी जब मैंने मंगाई थी 2020 दिसंबर में, और उस गाड़ी की भी मैं डिमांड कर रहा हूँ पच्चीस लाख रुपए। अगर ये गाड़ी कोई किसी को पसंद आती है वेल एंड गुड, अगर वो लेते हैं तो वो पच्चीस लाख में, ये इकतीस लाख रुपए में, क्योंकि ड्यूटी बढ़ गई है, ख़र्चे बढ़ गए हैं, और अल्लाह रहम करे कि इसके बाद क्या होगा इस गाड़ियों का। तो काइंडली हमारी इस वीडियो को लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें। अगर कुछ और पूछना हो तो इस गाड़ी के हवाले से तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हमें इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।